हेलो दोस्तों, आपको हमारे YouTube channel में स्वागत है। तो चलिए हम आज बनाएंगे aalu finger. तो इस नए तरीके से। तो पहले हमने आलू ले लिया है, देखिए। अब इसको हम छील लेंगे ऐसे करके। देखिए हमारा आलू अच्छे से छिलके हो गया है। अब इसको हम कट करेंगे ऐसे करके। देखिए ऐसे ऐसे करके हमें काट लेना है, ऐसे ऐसे। हमने सारा आलू को ऐसे काट लिया है। उसके बाद में हम इसका पीस बनाएंगे ऐसे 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 करके हमें सारा काट लेना है इस तरीके से। देखिए हमारा आलू कट के रेडी हो गया है। कितने अच्छे से कटा है, ना ही तो ज़्यादा पतला है और ना ही ज़्यादा मोटा। अब इसको हम धो लेंगे ऐसे। देखिए अब एक थाली ले लेंगे हम और उसमें इस तरीके से साफी बिछा लेंगे। ऐसे करके हमें रख लेना इसमें। देखिए अब इसको हम ऐसे करके ढक देंगे क्योंकि जो हमारा पानी है इसी में सोख ले ऐसे करके। तो चलिए अब हम आपको बताते हैं चटनी बनाना। इसको रख देंगे हम।
देखिए चटनी के लिए पहले हमने 10 मिनट पहले हमने 4 मिर्च को भिगा लिया था, लाल मिर्च। देखिए अच्छे से हमारा फूल गया है। देखिए, और हमें चटनी में डालना है 2 टमाटर मीडियम साइज। अब इसको हम पीस लेंगे अच्छे से। और देखिए 1 इंच हमारा अदरक है, 2 हरी मिर्च है और 8 से 10 कलियां हमारा लहसुन है और आधा चम्मच हमारा चीनी है। अब इसको भी हमने पीस लेना है और इसे भी हमें पीस लेना है। तो चलिए इसको हम पीसते हैं। देखिए हमने टमाटर और लाल मिर्च को पीस लिया है। और देखिए अदरक, लहसुन और हरी मिर्च, थोड़ा सा चीनी, इसे भी हमने पीस लिया है। अगर आपके पास मिक्सर है तो आप मिक्सर में भी पीस सकते हैं, हमने तो सिलबट्टे पे पीसा है। तो चलिए बताते हैं चटनी कैसे बनेगा। तो चलिए हम गैस को जला लेते हैं और अब हम इस पर रखेंगे कढ़ाई। अब इसे 2 से 3 मिनट तक हम गर्म होने देंगे। हमारा कढ़ाई गर्म हो गया और इसमें हम डालेंगे सरसों का तेल थोड़ा सा। अब तेल को हमें गरम कर लेना है अच्छे से। तेल अच्छे से गर्म हो गया। अब इसमें हम डालेंगे पेस्ट। अच्छे से चला लेना है। अब इसमें हमें डालना है टमाटर जो हमने पीस लिया है। देखिए 1 चम्मच हमने अरारोट ले लिया। अब इसको हम कटोरी में अच्छे से मिला लेंगे इस तरीके से। हमारा टमाटर अच्छे से पक गया और उसमें हम डालेंगे जो अरारोट हमने घोल लिया था। हमारा गिर गया थोड़ा सा दोस्तों। इस तरीके से हमें इसे चला लेना अच्छे से। फिर से हमें 1 कटोरी पानी इसमें डाल लेना है और इसे अच्छे से चला लेना है ऐसे।
क्योंकि हमारा अच्छे से पक जाए। और छोटी चम्मच से हमें थोड़ा सा इसमें कलर डालना है। और अब इसमें हम डालेंगे नमक। तो हम 1 चम्मच इसमें नमक डालेंगे। अब इसको हमें अच्छे से चला लेना है। जब तक इसे हमें चलाते रहना जब तक ये खूब अच्छे से पक ना जाए और गाढ़ा ना हो जाए। देखिए दोस्तों, हमारा आलू अच्छे से सूख गया है। अब इसमें हम डालेंगे 2 चम्मच अरारोट डालेंगे। देखिए 3 चम्मच हमने मैदा डाला है। देखिए आधा चम्मच छोटी चम्मच से हमने अजवाइन लिया है और आधी चम्मच हमने फूड कलर डाला इसमें, आधी चम्मच हमने नमक डाला है। अब इसको हमें अच्छे से ऐसे करके मिला लेना है। हमें कम से कम 5 से 10 मिनट तक इसे ऐसे मिलाना है। देखिए जब तक ये अच्छे से मिल ना जाए। देखिए अच्छे से हमारा मिल गया है। अब इसको हम ऐसे करके निकाल लेंगे। देखिए ऐसे करके हमें सारा निकाल लेना है। देखिए इतना मसाला हमारा बच गया है। देखिए हमारा चटनी अच्छे से पक गया है और पूरे तरीके से बन के रेडी हो गया है। देखिए, और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा धनिया का पत्ती।
को रख देंगे अब गर्म होने पे। देखिए हमारी कढ़ाई गर्म हो गई है। अब इसमें हम डालेंगे रिफाइंड। अब 3 से 4 मिनट तक छोड़ देंगे तेल गर्म होने को। देखिए हमारा तेल अच्छे से गर्म हो गया है और इसमें हम डालेंगे देखिए ऐसे हमें चलाते रहना, इसे ऐसे पलट देना है। मीडियम सेक में बनाएं, क्योंकि जब मीडियम सेक में बनाएंगी तब अच्छे से आलू पक जाएगा। ऐसे चलाते रहिएगा। देखिए हमारा अच्छे से पक गया है। इसको हमें ऐसे निकाल लेना है। ये देखने में कितना सुंदर लग रहा है, कितना करारा लग रहा है, कितने अच्छे से हमारा फ्राई हो गया है। अब हमें फिर से डाल लेना है इसे। देखिए ऐसे ऐसे करके हमें चला लेना है अच्छे से और इसको ऐसे पलट लेना है। देखिए ऐसे करके हमें सारा फिर से निकाल लेना है। देखिए दोबारा भी हमारा फ्राई हो गया है।
देखिए दोस्तों, हमारी थाली कितने अच्छे से तैयार हो गई है। ये लाल चटनी है जो हमने बनाई है और ये हरी चटनी है, ये हमने बाज़ार से मंगाई थी। और देखिए देखने में कितनी सुंदर लग रही है, खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा और बहुत ही आसान तरीका है। आप भी अपने घर पे ज़रूर बनाइएगा, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और देखिए कितना देखने में सुंदर लग रहा है। और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे चैनल को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। देखिए दोस्तों, बाय बाय। चलिए तो अगले वीडियो में आपसे फिर मिलते हैं।